PARBHANI शहर में अगर आपको किसी भी तरह के प्रोग्राम करना हो तो फिक्र ना करें। फा फंक्शन हॉल दरगाह के सामने हजरत सैयद शाह तुराबुल हक दरगाह के पास PARBHANI। बहुत ही कम दामों में बुकिंग के लिए आज ही संपर्क करें शेख साजिद नौ आठ पाँच शून्य दो तीन सात पाँच चार नौ। इसी के साथ शेख फाजिद नौ नौ सात शून्य चार छः तीन नौ दो आठ। आपके घर में शादी हो या जुमागी चिल्ला हो या कुछ और, फा फंक्शन हॉल आपके लिए एक बार ज़रूर आए।
मैं हूं सैयद अखिल, आप देख रहे हैं मेरे साथ PARBHANI AAJTAK। चलते आज की सबसे बड़ी और खास खबर के लिए। खास खबर यह है, हिंगोली जिले के औंढा तालुके के ओडेगांव, इस गांव में जिस तरह से कई सालों से बौद्ध समाज की जो बस्ती थी, इस बस्ती में जिस तरह से लोगों को अंधेरे का सामना करना पड़ रहा था, जबकि बौद्ध समाज के लोगों की बस्ती में यहाँ पर इलेक्ट्रिकल पोल ही मौजूद नहीं थे। और जिस तरह से इन लोगों ने कोशिश भी की थी इलेक्ट्रिकल पोल को यहाँ पर लाने की, लेकिन कुछ गांव के समाज कंटकों ने यहाँ पर इस गांव की बस्ती में यहाँ पर इलेक्ट्रिकल पोल नहीं आने दिया था। उसके चलते जिस तरह से यहाँ पर अथक परिश्रम किया गया और मेहनत करने के बाद में जिस तरह से महावितरण कंपनी को निवेदन दिया गया और निवेदन देने के बाद में डीपीडीसी के ज़रिए से यहाँ के पोल मंजूर किए गए हैं और यहाँ पर पोल मंजूर करने के बाद में जिस तरह से यहाँ पर पोल बिठाए गए हैं, आप ये भी नज़ारा देख सकते हैं कि पोल जिस तरह से यहाँ पर बिठाए गए हैं। डीपीडीसी में इसे पास किया गया और पास करने के बाद में इस वक्त जिस तरह से यहाँ पर बौद्ध समाज की बस्ती में जंगली जानवर, सांप, बिच्छू, कीड़े कटुल की भी जिस तरह से यहाँ पर परेशानी का इन लोगों को सामना करना पड़ रहा था, उसी के चलते जिस तरह से इन्होंने ये काम किया है, आखिर अंधेरे से इन्हें उजाले में लाया गया है। और अंधेरे से उजाले में लाने के लिए जिस तरह से भीम शक्ति तालुका अध्यक्ष प्रमोद कुलदीप के इनके इन्होंने जिस तरह से काम किया है और संगठन के प्रदेश अध्यक्ष जगदीप दीपके, भीम शक्ति के तालुका अध्यक्ष प्रमोद भाऊ कुलदीप के, सागर दादा दीपके, ज्योतिताई वाकड़े, मंचक अन्ना कदम, राजा भाऊ भारशंकर, सागर दादा दीपके, बाड़ू भाऊ पांडवीर, संग संगरत्न इंगोले, मिलिंद इंगोले, परवीन कुलदीप के, निखिल कुलदीप के, इनकी मौजूदगी में जिस तरह से कामयाबी के साथ में यहाँ पर इलेक्ट्रिक के पोल बिठाए गए हैं और पोल बिठाने के बाद में यहाँ पर जिस तरह से इन लोगों को कई साल के बाद में कामयाबी मिली है, उसी के चलते आइए जानते हैं किस तरह की प्रतिक्रिया इन लोगों ने दी है और क्या कहा है।
आज भीमशक्ती सामाजिक संघटनेच्या वतीने मौजे उंडेगाव या ठिकाणी रोहित्राच्या उद्घाटनासाठी आम्ही सर्वजण या ठिकाणी जमलो आहोत. प्रामुख्यानं हा रोहित्राचा लढा गेल्या दोन वर्षापासून सातत्यानं चालू आहे. दोन हजार अठरा साली रोहित्राची मंजुरी झाली होती, परंतु रोहित्राची मंजुरी ही जिल्हा अधीक्षक अभियंत्यानं ही जाणून बुजून डावलण्याचं काम केलं होतं. कारण उंडेगाव हे वसमत तालुक्यात औंढा तालुक्यातील आणि वसमत विधानसभेतील पूर्ण शेवटचं गाव आहे. आणि त्यामध्ये दलित वस्ती म्हणल्यानंतर राजकीय पुढाऱ्यांच्या सांगण्यावरून कुठंतरी डावलण्याचं काम केलं जाते. म्हणून दोन हजार अठरा साली मंजुरी डावलण्यात आल्यानंतर प्रमुख गावकऱ्यांनी भीमशक्ती सामाजिक संघटनेकडे धाव घेतल्यानंतर मी या ठिकाणी आलो आणि या ठिकाणी आल्यानंतर त्यांच्या व्यथा ऐकून घेतल्यानंतर खरोखरच मला वाटलं की खरंच मागासवर्गीय समाजाच्या वस्तीवर खरोखर अन्याय झालेला आहे. म्हणून भीमशक्ती सामाजिक संघटनेच्या वतीनं आम्ही हा लढा उभा केला आणि लढा उभा केल्यानंतर आम्ही वारंवार उपकार्यकारी अभियंता, सहाय्यक अभियंता, महावितरण कंपनीच्या ऑफिसला, कार्यालयाला वारंवार निवेदनं मोर्चे काढल्यानंतर कुठंतरी आमच्या पदरामध्ये यश पडलं आणि यश पडल्यानंतर एका महिन्यामध्ये रोहित्रा रोहित्राचं काम पूर्ण करून देतो असं मोर्चाच्या ठिकाणी सहाय्यक अभि उपकार्यकारी अभियंता, सहाय्यक अभियंता आणि जिल्हा अभियंता यांनी त्या ठिकाणी आम्हाला लेखी पत्राद्वारे दि दिलं होतं. परंतु ते कुठंतरी एका महिन्याचं लेखी पत्र कुठं बाजूलाच राहिलं आणि त्या ठिकाणी किमान नऊ महिने त्यांनी या कामाला लावले. म्हणजे कुठंतरी गुत्तेदार सुद्धा या ठिकाणी या प्रस्थापित नेत्यांच्या सांगण्यावर डावलण्याचं काम करू लागला. परंतु आज या ठिकाणी रोहित्राचं काम या ठिकाणी पूर्ण झालेलं आहे आणि हे काम पूर्ण होऊन या ठिकाणी भीमशक्ती सामाजिक संघटनेचे सर्व पदाधिकारी तसेच या ठिकाणी आमचे बीजे न नवीन या ठिकाणी नियुक्त झालेले बी जे पीचे मंचक आना कदम या ठिकाणी सुद्धा नालेगावचे सरपंच नांदगावचे या ठिकाणी उपस्थित आहेत.
चंद्रपुर जिले के वरोरा तालुके के मोखाड़ा, यहाँ पर एक ऐसी घटना हो गई है कि यहाँ पर जंगल से एक पट्टेदार शेर आया और शेर आने के बाद में एक जंग एक बौली में गिर गया। एक बौली में गिरने की वजह से पूरी रात ये शेर बौली में तो रहा और बौली में भीगा हुआ रहने की वजह से जिस तरह से दूसरे दिन यहाँ के किसान खेत के मालिक ने जिस तरह से ये नज़ारा देखा और नज़ारा देखने के बाद में उसने वन विभाग के लोगों को कॉल किया और वन विभाग के लोगों को कॉल करने के बाद में जिस तरह से किसान ने और वन विभाग के लोगों ने मिलकर इस शेर को, पट्टेदार शेर को बचाने की कोशिश की है और अथक परिश्रम करने के बाद में, बहुत कोशिशों के बाद में इस शेर को बचाया गया और बचाने के बाद में इस शेर को बावली से बाहर निकालकर, कुएं से बाहर निकालकर इसे जंगल में छोड़ दिया गया है। आप ये नज़ारा देख सकते हैं कि किस तरह से ये माखोड़ा इस गांव के खेत में, किस तरह से खेत के एक बौली में ये कुएं में शेर गिरा हुआ है और किस तरह से उसे बचाया जा रहा है। आप ये नज़ारा देख सकते हैं कि किस तरह से ये पट्टेदार शेर अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा है और महफूज जगह पर जाने की कोशिश कर रहा है। उसी के चलते लोग जिस तरह से उसकी मदद कर रहे हैं, जिस तरह से उसको बचाने की कोशिश लोगों की जद्दोजहद जारी है, जिस तरह से उसे, जिस तरह से लकड़ियों के सहारे से उस शेर को कुएँ से बाहर निकालने की कोशिश की गई है और कुएँ से बाहर निकालकर उसे जंगल में छोड़ दिया गया है। जिस तरह से आप नज़ारा देख सकते हैं कि चंद्रपुर ज़िले में किस तरह की ये घटनाएँ होती हुई नज़र आ रही हैं। यहाँ पर जिस तरह से जंगल का एरिया है, जंगल का एरिया होने की वजह से चंद्रपुर ज़िले के वरोरा तालुके के मोखाड़ा इस गांव में जिस तरह से इस शेर को बचाने की जनता की लोगों की जानिब से और वन विभाग के लोगों की जानिब से किस तरह से पट्टेदार शेर को इस बौली से बाहर निकालने की कोशिश की जा रही है। आप ये नज़ारा देख सकते हैं कि इस शेर को किसी भी कीमत पर बचाया जाए और बचाने के बाद में इसे जंगल में छोड़ दिया जाए, ऐसी प्लानिंग ही इन लोगों ने की है और आखिर इन्हें इस प्लानिंग में कामयाबी भी मिली है। और जिस तरह से लोगों ने यहाँ पर देखने वाले लोगों ने, शेर को देखने वाले लोगों ने जिस तरह से यहाँ पर इस बौली के पास में रश किया हुआ था, आप ये भी नज़ारा देख सकते हैं कि किस तरह से लोग यहाँ पर इस पट्टेदार शेर को देखने के लिए यहाँ पर आए हुए हैं। जिस तरह से हुजूम यहाँ पर देखने को मिल रहा है, आप ये नज़ारा देख सकते हैं। और इसके बाद में इस शेर को कामयाबी के साथ में बौली से बाहर निकालकर जंगल की ओर छोड़ दिया गया है। मुस्लिम समाज को रिजर्वेशन पाँच परसेंट रिजर्वेशन दिया जाए, ऐसा एम एम I am की जानिब से कहा गया है। उसी के चलते सत्ताईस नवंबर 2021 को मुंबई में जिस तरह से बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब इनकी मौजूदगी में जिस तरह से रैली निकाली जाने वाली है, मुस्लिम समाज को पाँच टक्के रिजर्वेशन दिया जाए और उसी के साथ में बराबरी की हिस्सेदारी दी जाए, ऐसा मुंबई में होने वाले इनकलाबी मोर्चे में सात पाथरी विधानसभा से हज़ारों की तादाद में एमआईएम के कार्यकर्ता पहुंचने वाले हैं। और इसी के साथ में विधानसभा अध्यक्ष हाफिज़ अली शेर कुरैशी साहब पाथरी दौरे पर मीटिंग ली गई और मीटिंग लेने के बाद में यहाँ पर जिस तरह से बात की गई है, आप ये नज़ारा देख सकते हैं। पाथरी विधानसभा मतदार संघ के उम्मीदवार एमआईएम के मुजीब आलम साहब इनकी मौजूदगी में जिस तरह से मीटिंग ली गई है और मुस्लिम समाज को एक जगह करने की कोशिश की गई है, आने वाले सत्ताईस तारीख को जिस तरह से मुंबई में जिस तरह से रिजर्वेशन के बारे में जो मीटिंग होने वाली है और यहाँ पर धरने आंदोलन किया जाने वाला है, उसी के साथ में बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब इनकी मौजूदगी में जिस तरह से यहाँ पर पाँच परसेंट रिजर्वेशन महाराष्ट्र में मुस्लिम समाज के लिए मांगा जाने वाला है, इसी के चलते ये मीटिंग ली गई है। PARBHANI जिले के गंगाखेड़ तालुके में गंगाखेड़ में जिस तरह से राजमाता अहिल्याबाई होलकर इनके गंगाखेड़ यहाँ के गोदावरी नदी पर बांधे हुए घाट की विदर्भ होलकर साहित्य अभ्यासक गट गट की जानिब से मंगलवार को पाहनी की गई है। मंगलवार को यहाँ पर आकर विजिट दी गई है और होलकर साहित्य अभ्यासक गट के प्रमुख अशोक पातोड़ इनके नेतृत्व में अभ्यासक गट के बुधवार बुधवार को यहाँ के प्रसिद्ध अहिल्या देवी होलकर इनके बांधे हुए एक घाट की देख रेख की गई है और यहाँ पर आकर राजमाता अहिल्याबाई होलकर इन्होंने जिस तरह से घाट का घाट का संवर्धन समाज के हर व्यक्ति की जानिब से किया जाना चाहिए, ऐसा भी इस वक्त कहा गया है और आह्वान भी किया गया है। इस वक्त गट के प्राध्यापक सतीश ओघड़े, नितिन घाटगे, घाटोड़ सर ये मौजूद थे। इस वक्त अभ्यासक गट के जानिब से घाट को देखने के बाद में संत जनाबाई के दर्शन किए गए और जनाबाई के दर्शन करने के बाद में लोकसभा मतदार संघ के धनगर समाज बांधव का जिस तरह से सत्कार किया गया है, इस वक्त लोकसभा मतदार संघ के उम्मीदवार धनगर सम साम्राज्य सेना के संस्थापक सखाराम बोबड़े पड़ेगांवकर, मनसेवाड़ी के चेयरमैन माजी सरपंच जयदेव बीसे पाटिल और प्रसिद्ध भगवान कथा प्रवक्ते हभप शिवाजी महाराज बोबड़े, इनकी मौजूदगी में घाट को देखा गया और घाट घाट का जो तो निरीक्षण किया गया है। और अहिल्याबाई होलकर इन्होंने जिस तरह से इस घाट को बांधा था, इसका संरक्षण करना ये वक्त की ज़रूरत है और जिस तरह से इसकी जब तक इसका संरक्षण नहीं किया जाएगा तब तक समाज के लोग एकजुट नहीं होंगे, ऐसा भी इस वक्त कहा गया है। सात नवंबर 2021 को परभनी के रुग्ण हक संघर्ष समिति परभनी के डॉक्टर अंबेडकर नगर के कार्यालय में महासचिव सलीम इनामदार इनके अध्यक्षता में एक नियुक्ति पत्र प्रोग्राम लिया गया है और जिन लोगों की नियुक्ति की गई है उस इस वक्त कार्यक्रम के रुकन हक संघर्ष समिति के परभनी जिला कार्याध्यक्ष पद पर भीमराव मकासरे, परभनी जिला कार्याध्यक्ष पश्चिम विभाग के पद पर हरिभाऊ सुमारे, परभनी तालुका सह प्रसिद्धि प्रमुख सतीश धोत्रे इन और इन्हीं के साथ में रुग्ण हक संघर्ष समिति के मराठवाड़ा विभागीय उपाध्यक्ष यश प्राध्यापक यशवंत मक, मकरंद और कार्यक्रम के अध्यक्ष सलीम इनामदार, जिला उप कार्याध्यक्ष हफीजुर रहमान, जिला महासचिव डॉक्टर सुनील जाधव, महिला तालुका अध्यक्ष सुरेखा खिल्लारे, इनकी मौजूदगी में इनके हाथों से नियुक्ति पत्र देकर इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाया गया। ये न्यूज़ कवर किया हमारे PARBHANI AAJTAK के कार्यकारी संपादक बाबुराव सिद्दीकी, twenty four by seven Majha Maharashtra news channel के कार्यकारी संपादक सत्तार खान पठान, परभनी टुडे के कार्यकारी संपादक रियाज कुरैशी, इन्होंने मिलकर। मैं हूं सैयद अखिल, आप देखते रहिए हमारे साथ PARBHANI AAJTAK। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। उसी के साथ आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। आप हमें Facebook, Twitter, Instagram, Telegram, WhatsApp और यूट्यूब पर भी फॉलो कर सकते हैं। आपको हमारी न्यूज़ किस तरह से पसंद आ रही है इस बारे में हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। मुझे दीजिए इजाज़त, जय हिंद।
Mehboob park function hall, Mansab Nagar, Jam Parwa gate, Dargah road, PARBHANI. शादी हो या एंगेजमेंट, चिल्ला हो या जुमागी, मीटिंग हो या फिर कुछ और, परभनी में तो भैया सिर्फ एक ही नाम, Mehboob park function hall, Mansab Nagar, Jam Parwa gate, Dargah road, PARBHANI. Booking शुरू है। Mobile number nine nine six zero five six nine three eight three, Eight four two one nine zero three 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 three. इसके साथ ही nine eight double two eight two nine zero three five. Haji Mehboob Ansari, याद रहे आप हर तरह के प्रोग्राम हमारे फंक्शन हॉल में मनाएं। आज ही अपने प्रोग्राम की बुकिंग करें। क्वालिटी की तलाश यहाँ खत्म। किंग ऑफ बेल्ट्स, शनिवार बाजार के पास, Nanalpet corner, Parbhani. Ladies purse, school bag, original leather belt, कमर belt, wallet, body spray, perfume और भी बहुत कुछ। एक बार जरूर आए। किंग ऑफ बेल्ट, शनिवार बाजार, Nanalpet corner, Parbhani. S B S English speaking classes, Masoom colony, Dargah road, Parbhani. अगर आप घर बैठे इंग्लिश में बात करना सीखना है तो आज ही कांटेक्ट करें S B S English speaking classes. Mobile number nine eight two three seven nine seven eight two eight. Mohammad Akbar का जनता एल्यूमिनियम, पाडोला कॉलोनी, सूबेदार नगर, दरगाह रोड, परभनी। हमारे पास aluminium partition, sliding windows, glass work, composite panel, aluminium doors, cupboards तैयार और फिट करके सबसे कम कीमत में मिलेंगे। एक बार संपर्क जरूर करें मोहम्मद अकबर, मोबाइल क्रमांक नौ आठ नौ शून्य दो तीन दो एक दो आठ। समीर टेंट हाउस, कुदरती कॉर्नर, कादराबाद प्लॉट, परभनी। हमारे पास तरह के प्रोग्राम के लिए सामान किराए पर मिलेगा। शादी, एंगेजमेंट, चिल्ला जैसे सभी प्रोग्राम के लिए संपर्क करें सैयद मुज्जमिल, मोबाइल क्रमांक नौ सात छः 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 आठ तीन एक दो छः।
फिटर उड़ान पुल के पास, अनुषा टाकीज के सामने, गंगाखेड़ रोड, परभनी। चौबीस तास सेवा। अगर आपकी गाड़ी किसी भी जगह पर परभनी शहर के किसी की भी जगह पर पंक्चर हो रही है तो आप टेंशन ना लें, ये नंबर पर फ़ोन करें। चौबीस चौबीसों घंटे सेवा उपलब्ध है। सैयद शकील, सैयद इस्माइल, संपर्क ज़रूर करें।
मिर्जा मेस, सूबेदार नगर, डिपो के पास, परभणी। अगर आप परभनी शहर में रहते हैं और घर के खाने का लुत्फ लेना है तो संपर्क जरूर करें मिर्जा मेस, सूबेदार नगर, डिपो के पास, परभनी। घर पहुंच सेवा खाने के टिफिन के लिए जरूर संपर्क करें। मोबाइल क्रमांक eight eight three zero two six six nine four seven.
अगर आपके पास, आपके पड़ोस में किसी को मूलव्याध है, भगंदर है, नासूर है तो आप फिक्र ना करें, डॉक्टर राव से कांटेक्ट करें। ये उनका पता है, साई क्लिनिक व नर्सिंग होम, गवाने चौक, परभनी। डॉक्टर राव को 40 साल का तजुर्बा है, Gawane Chowk, Parbhani. Mobile number nine eight nine double zero nine zero nine two five. Second number nine four two zero six two one nine two.